नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल देहंदी में इस दुनिया में ऐसे कई अनोखी रोचक तथ्य हैं जिनके बारे में कई लोग नहीं जानते होंगे उनमें से कई चौका देने वाले हैं तो कई आपको रोजमर्रा के चीवन में बड़ी जानकारी देते हैं आज हम आपके लिए कुछ ऐसे ही रोचक तथ्य लेकर आए हैं जिनके बारे में सुनकर हम शर्त लगा सकते हैं कि आप यहीं कहेंगे अरे भाई यह पहले क्यों नहीं बताया तो आए जानते हैं इन अनोखे रोचक तथ्यों के बारे में शायद ही आपको इस बात की चानकारी हो लेकिन बता दें कि दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश अमेरिका के पास कई न्यूक्लियर वैपन है और उन्हें को लॉंच करने का पासवर्ड 1968 से लेकर 1976 तक यानि कि पूरे आठ सालों तक बिल्कुल सेम रहा था अमेरिका की न्यूक्लियर मिसाइल लॉंच कम्प्यूटर पेंट्रोल का पासवर्ड आठ भार शून ने था अब सोचिए अगर इस बात की जानकारी किसी को पहले होती तो उस इंसान को अमेरिकी दुश्मन अर्बों रुपए देने को तयार हो जाते आपको ये जानकर हैरानी होगी यदि मानाओ दिमाग जितना शक्तिशाली कोई कम्प्यूटर हो तो वो प्रतिस सेकंड लगभग चार करोड ओपरेशन करने में सक्षम होगा और 35 लाक जीबी से ज्यादा मेमोरी सेव कर सकेगा पता चला आखिर कितना अधिक शक्तिशाली है आपका ये दिमाग केवल इसे जरूरत है तो सही ढंग से इस्तेमाल करने की चॉकलेट जैसी टेस्टी चीज बिना बात ही बदनाम है आपको बता दें कि चॉकलेट में कई तरह की खोबिया होती है जिन में से एक आज हम आपक की जरूरत पड़े तो आपको सिर्फ इतना करना है कि सेल्सियस के नंबर को दुगना कर उसमें 28 अंक और जोड़ दें इस बात पर शायद आप यकीन न करें लेकिन ये बिल्कुल सच है कम खाना खाने के कारण आपकी उम्र बढ़ने की गति कम हो जाती है और आप लंबी आ आप एक शब्द को याद करने में पूरा दिन निकाल देते हैं और फिर भी वो शब्द आपको याद नहीं आता आपको हम बता दें कि इस सवस्था को विज्ञान की दुनिया में लेथो लोजिका कहा जाता है आज हम आपको एक ऐसी बात बताने वाले हैं जो आपके जीव बलकि पुरानी पीडियों के वेद भी मानते हैं तो ये थे दोस्तों कुछ अनोखी रोचकतत थे जिनके बारे में हर कोई तो बिलकुल नहीं जानता होगा लेकिन जो जानता है उसे खाफी अकलमन माना जाता है तो इन्हें दूसरों के आगे शेयर करके आप भी समझधार बन सकते हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करा न भोलिए हम आगे भी आप से मिलेंगे इसी तरह की कुछ रोचक जानकारियों के साथ तब तक दिजिए हमें इजाजत अपना खयाल रखें नमस्कार